Vindhya Times में आपका स्वागत है। प्रदेश की दिन भर की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। इंदौर में रीवा के युवक की हत्या होती है। हत्या के बाद दोस्त पर शक की सुई जाती है। उसके बाद खुलासा होता है कि एक किन्नर और दो लोगों ने मिलकर लूट की उसके बाद हत्या कर दी। देवांशु के परिजन अब एसपी से मिले हैं। इंदौर जाकर जब एसपी से मुलाकात हुई, उनके चाचा मिले तो कई सवाल अभी भी खड़े हो रहे हैं। उनका आरोप है कि आखिर 75 किलो के देवांशु को ऊपरी कमरे तक कैसे ले जाया गया, अगर वो इतना घायल थे, चाकू लगा था। दोस्त पर अब भी ये शक परिवार का है और साथ ही साथ उन्होंने एक बात का और खुलासा किया कि जिस रियल एस्टेट कंपनी में देवांशु काम कर रहे थे, एक बड़ी डील होने वाली थी, जिसके लिए उन्होंने बाकायदे अपने जो सहयोगी थे उस कंपनी में, जिस संस्थान में वो काम करते थे, उन्हें पार्टी भी दी थी। सवाल बार बार उनके सामने पुलिस के सामने परिजन यही रख रहे हैं कि देवांशु से सतीश की एक महीने पहले की दोस्ती थी, चार दिन पहले ही रूममेट बने थे सतीश, और सतीश देवांशु को अस्पताल क्यों नहीं ले गए, लुटेरों ने सिर्फ चेन क्यों लूटी, अंगूठी और पर्स भी था। ये बार बार परिजन इस बात की आशंका जाहिर कर रहे हैं कि एक साजिश के तहत ये पूरा घटनाक्रम हुआ है। आपको बता दें, पिछले दिनों जब ये घटना हुई उसके बाद से परिवार पूरी तरह से टूट चुका है। देवांशु की जिस तरह से हत्या हुई, पुलिस ने कई पॉइंट्स उसमें रखे और एक सोशल मीडिया में वीडियो वायरल होना शुरू हुआ और उस वीडियो के आधार पर कार्रवाई हुई, सीसीटीवी फुटेज खंगाले गए और तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें एक किन्नर है। और लूट का बार बार जिक्र हो रहा है और उस लूट में परिवार का ये कहना है कि और चीज़ें थीं, पर्स था, पैसे थे, अंगूठी थी, लेकिन सिर्फ चेन क्यों लूटी गई। और आज भी वो शक की सुई देवांशु के दोस्त सतीश पर जा रही है। पहले भी पुलिस ने उन्हें अरेस्ट किया था, रिमांड पे रखा था, पूछताछ की थी, लेकिन अब फिर से एक बार एसपी से मिलकर ये बात परिजनों ने रखी है। क्या प्रशासन इस पर करता है, पुलिस महकमा किस एंगल से जांच करता है, ये देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा। दूसरी खबर की बात करते हैं। भोपाल से सांसद प्रज्ञा ठाकुर का एक और विवादित बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि सरकार के कब्जे वाले मंदिरों का पैसा अल्पसंख्यकों को मिलता है, पूरा धन विधर्मियों को चला जाता है। और ये बयान उन्होंने दिया है कि बड़े-बड़े मंदिरों में जो धन है अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यकों पर खर्च होता है, हिंदुओं की श्रद्धा का धन और दान उन्हीं के विकास पर लगना चाहिए। पहला मामला नहीं है, इसके पहले भी भोपाल से सांसद प्रज्ञा ठाकुर तरह-तरह के बयान दे चुकी हैं। कई बार अलग-अलग अपने बयानों को लेकर चर्चा में भी रहीं, कई बार विपक्ष द्वारा उनका घेराव भी हुआ। और अब ये बयान उन्होंने दिया है कि मंदिरों को लेकर जो ये बयान दिया है कि मंदिरों में जो धन है वो धन हिंदुओं पर ही खर्च होना चाहिए, क्योंकि उन, उनकी ही श्रद्धा से, उनके ही दान से ये धन वहाँ पहुँचता है। लेकिन अब इस पर विपक्ष क्या रिएक्ट करता है ये देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा। आखिरकार Madhya Pradesh से मानसून की विदाई हो गई है। इकतालीस जिलों से मानसून विदा कर गया है, बाकी ग्यारह जिलों में विदाई जल्दी होगी। बीच में ब्रेक होने से चिंता बढ़ी थी किसानों की और कई ऐसे जगह हैं, कई ऐसे ज़िले हैं जहां कम बारिश हुई है, वहां पर किसान अब भी परेशान है। सबसे पहले ग्वालियर, मुरैना, श्योपुर और नीमच से वापसी हुई थी, फिर भोपाल, इंदौर समेत सैंतीस जिलों से ये वापस गया है मानसून। अब बाकी ग्यारह जिलों से भी उम्मीद है कि जल्द ही ये मानसून अब पूरी तरह से कंप्लीट हो रहा है। बारिश कुछ जगह पर बहुत अच्छी हुई, लेकिन कुछ जगह ऐसी थी जहां पर बारिश अच्छे से नहीं हो पाई, वहां किसानों की चिंता है। उपचुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक दल, मुख्य रूप से बीजेपी और कांग्रेस, पूरी तरह से सक्रिय हो गए हैं। रैगांव विधानसभा सीट में एक कांटे की टक्कर की संभावना है, लेकिन इस बीच जो पार्टी के अंदर के लोग थे उन्हें ऐसा लगता है कि पार्टी ने मना लिया है। पुष्पराज बागरी पहले बागी बन रहे थे, लेकिन शिवराज सिंह चौहान के साथ मंच पर दिखे, मान मनोबल चलता रह गया। कांग्रेस के सामने तमाम चुनौतियां संगठनात्मक हैं और अब तक जो परिस्थितियां हैं रैगांव उपचुनाव को लेकर वो यही हैं कि कब बड़े नेता सक्रिय होकर कैंपेन संभालेंगे। बीजेपी इस उपचुनाव में बीजेपी की तैयारी ज़्यादा तेज दिख रही है, स्टार प्रचारकों की सूची आ गई और तमाम चीज़ें हो गई, लेकिन अब तक समझ नहीं आ रहा है कि कांग्रेस किस एंगल से काम कर रही है। शायद शीर्ष नेतृत्व तो कुछ निर्धारित कर रहा है, शायद भोपाल में बैठकर सशक्त प्रबंधन करने की तैयारी है, लेकिन ये परिस्थितियां बताएंगी कि कौन उपचुनावों में फतेह हासिल करेगा। लेकिन रैगांव की जो परिस्थितियां हैं, कांटे की टक्कर की संभावना जताई जा रही है और बीजेपी ने जिस फॉर्मूले के तहत परिवार से हटकर अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को टिकट दिया है, उसका कितना फायदा मिलेगा ये परिणाम ही बताएंगे। तो ये थी प्रदेश की दिन भर की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Vindhya Times के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।